हेलो बच्चों, BioChem with VisHal में आपका स्वागत है। मैं VisHal sir। हम लोग क्लास इलेवेंथ के किंगडम प्लांटी पढ़ रहे थे और उसमें टेरिडोफाइट पढ़ रहे थे। इसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने टेरिडोफाइट क्या होता है, उसका जनरल कैरेक्टर और इकोनॉमिक इम्पॉर्टेंट, साथ ही साथ अ, उसमें रिप्रोडक्शन, इन सारी चीज़ों को देख लेते थे। आज हमें क्लासिफिकेशन पढ़ना था। टेरिडोफाइट्स देखिए अपने आप में एक डेवलप प्लांट है। क्यों? क्योंकि ये एल्गी और ब्रायोफाइट्स के बाद आता है। तो एल्गी और ब्रायोफाइट्स तो, तो डेवलप है, पर जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म से लेस डेवलप होता है। क्यों? क्योंकि जिम्नो और एंजियो ज़्यादा एडवांस है। तो आपसे पूछा गया सबसे कम डेवलप प्लांट कौन है? एल्गी। सबसे हाईली डेवलप कौन है? एंजियोस्पर्म। ठीक, हम बताए थे टेरिडोफाइट एक ऐसा प्लांट है जो बीच का कैरेक्टर रखता है, यानी एल्गी और ब्रायो लेस, जिम्नो और एंजियो हाई, तो इन दोनों के बीच का, यानी टेरिडोफाइट्स का कैरेक्टर या इसकी सारी प्रॉपर्टी ना तो बहुत लेस डेवलप होती है और न ही बहुत हाई डेवलप होती है। ठीक, इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि टेरिडोफाइट को रेप्टाइल्स ऑफ प्लांट किंगडम कहते हैं, इसमें कैसे इसका स्ट्रक्चर क्या है, कैसे क्या है। आज हम पढ़ते हैं टेरिडोफाइट का क्लासिफिकेशन। ठीक, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी बच्चे न्यू हैं या जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि उनको और उनके सारे अदर स्टूडेंट, अदर फ्रेंड्स को भी फ़ायदा हो सके। ठीक है, तो आइए हम चलते हैं अपने वीडियो की ओर। तो क्या है टेरिडोफाइट्स क्लासिफिकेशन। तो टेरिडोफाइट के क्लासिफिकेशन की बात करें तो इसको बहुत ही डिटेल क्लासिफिकेशन आप बीएससी में पढ़ेंगे, बीएससी के फर्स्ट ईयर में पढ़ेंगे। ठीक, ट्वेल्थ में एनसीईआरटी की बुक में ज़्यादा मेंशन नहीं है, फिर भी उतना जितना नीट के एग्जाम में और जितना एक एवरेज स्टूडेंट को आना चाहिए बेटर रिजल्ट के लिए, उतना हम पढ़ाएंगे, आपको बताएंगे। तो टेरिडोफाइट की बात करें तो टेरिडोफाइट को टोटल चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है? टेरिडोफाइट को हमने चार पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है। कौन कौन सा? साइलोफाइटा, लाइकोफाइटा, है ना, इस तरीके से साइलोफाइटा, लाइक, या फिर कह लो फाइटा ना कह के बोलो तुम सिडा बोलो, है ना, तो क्या बोलोगे? साइलोप्सिडा, लाइकोप्सिडा, स्फिनोप्सिडा और टेरोप्सिडा। कई जगह कई बुक में साइलोफाइटा, लाइकोफाइटा, स्पिनोफाइटा, टेरोफाइटा ऐसे भी है। तो आप फाइटा ना बोल के सिडा बोलो। क्या?
साइलोप्सिडा, लाइकोप्सिडा, स्फिनोप्सिडा, टेराप्सिडा। आपको इन चारों के कैरेक्टर को नहीं पढ़ना है, आपको ये जानना है कि इन चारों में कौन-कौन से एग्जाम्पल्स आते हैं और उनके बारे में पढ़ना है। ठीक, तो अगर आपसे कोई पूछा कि टेरिडोफाइट्स को कितने पार्ट में डिवाइड किया गया तो आप क्या बोलेंगे? चार पार्ट। कौन-कौन? साइलोप्सिडा, लाइकोप्सिडा, स्फिनोप्सिडा, टेरोप्सिडा। आइए देखते हैं कि किसमें कौन से एग्जाम्पल आते हैं और उसके किसके कौन-कौन से कैरेक्टर हैं। ठीक, तो टेरिडोफाइटा को इन चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। कौन कौन सा? साइलोप्सिडा, लाइकोप्सिडा, स्फिनोप्सिडा, टेरोप्सिडा। ठीक, एग्जाम में मैक्सिमम टाइम पूछा जाता है ऐसे सेलाजिनेला ये किस क्लास में आता है, या मार्सिलिया ये किस में आता है, या इनमें से कौन सा साइलोप्सिडा का एग्जाम्पल है। इस तरीके से एंट्रेंस एग्जाम में, यूनिवर्सिटी के एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, तो पहले बात करते हैं साइलोप्सिडा। तो ये सबसे पहला क्लास है और टेरोप्सिडा ये सबसे आखिरी क्लास है। तो ये सबसे पहला क्लास है तो साइलोप्सिडा सबसे कम विकसित होगा, सबसे कम डेवलप होगा, और ये सबसे आखिरी क्लास है तो ये सबसे ज़्यादा डेवलप होगा। कौन? टेरोप्सिडा। ठीक, तो Psilopsida less develop, Pteropsida highly develop. क्यों? क्योंकि जस्ट इसी के बाद कौन आएगा? जिम्नोस्पर्म। जस्ट इसके पहले कौन है? ब्रायोफाइट। तो कोरिलेट करो, जब तक कोरिलेट नहीं करोगे आप कंफ्यूज रहोगे। ठीक, यानी टेरिडोफाइट्स के इनके कैरेक्टर ब्रायोफाइट से हाईली डेवलप है, पर जिम्नोस्पर्म से लेस डेवलप है। ठीक, इन्हें कितनी पार्ट में बांटा गया है? चार। तो पहला वाला पार्ट, क्योंकि ये बिल्कुल ब्रायोफाइट के जस्ट बाद है, तो ब्रायोफाइट का लगभग कैरेक्टर लेकर के रखा होगा। लास्ट वाला पार्ट बिल्कुल जिम्नोस्पर्म के जस्ट पास है, तो जिम्नोस्पर्म का कैरेक्टर लेके रखा होगा। कॉमन सी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। तो पहले बात करते हैं साइलोप्सिडा। तो साइलोप्सिडा में क्या होता है? सिल्लोटम, राइनिया। बेटा पढ़ने नहीं आना चाहिए, उल्टा का पुल्टा मत पढ़ना। क्या है ये? पी साइलेंट है, सिल्लोटम और राइनिया। तो आपको याद रहे, ये रखना है। यहाँ पर क्वेश्चन, ये यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि सिल्लोटम जो है ना, सारे टेरिडोफाइट इसी से इन्वॉल्व हैं, इसी से इवोल्यूशन हुए हैं, इवॉल्व हुए हैं, इवॉल्व ऑल टेरिडोफाइट। ठीक, मतलब ये टेरिडोफाइट का पूर्वज माना जाता है। क्यों? क्योंकि ये सबसे पहले माना जाता है कि सिल्लोटम से ही पूरे टेरिडोफाइट की उत्पत्ति हुई है।
ठीक, तो याद रहे सिल्लोटम को क्या कहते हैं, ये इसको इंग्लिश में एंसेस्टर ऑफ टेरिडोफाइट कहा जाता है। एंसेस्टर का मतलब होता है पूर्वज, सारे टेरिडोफाइट का पूर्वज, या फिर आप कह सकते हैं पूरे टेरिडोफाइट इसी से इवॉल्व हुए हैं, उत्पन्न हुए हैं, ऐसा माना जाता है। ठीक, तो Psilotum ancestor of pteridophyte. Rhynia ये एक लिविंग फॉसिल है। कैसी फॉसिल है? लिविंग फॉसिल, और ये एग्जाम का क्वेश्चन है, ये लिविंग फॉसिल है। लिविंग फॉसिल, अब आपके माइंड में ये नया वर्ड आ गया कि ये लिविंग फॉसिल होता क्या है, हम तो सुने नहीं है। फॉसिल का मतलब होता है जीवाश्म, जिसको फॉसिलाइजेशन के थ्रू बनता है। आप क्लास टेंथ में पढ़े थे कि जब कोई एनिमल या प्लांट मर जाता था, सॉइल के अंदर दब जाता था, हम उसको खन करके बाहर निकालते थे तो उसी को क्या कहते थे? फॉसिल, है ना। तो वही फॉसिल है। तो लिविंग फॉसिल, लिविंग फॉसिल ऐसे प्लांट या एनिमल्स होते हैं जो इस अर्थ पे बहुत कम नंबर में हैं, इतना कम है कि अगर उन्हें बचाया नहीं गया तो वो इस अर्थ से एक्सटिंक्ट हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे, विलुप्त हो जाएंगे। मतलब इसलिए लिविंग फॉसिल कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये गिने चुने नंबर में है। जैसे आप कह सकते हो कि बब्बर शेर एक लिविंग फॉसिल की तरह हो जाएगा आगे आने वाले समय में। क्यों? क्योंकि बब्बर शेर जो है वो कहीं नहीं पाया जाता, केवल गुजरात के काठियावाड़ के जंगल में पाया जाता है। तो लिविंग फॉसिल का मतलब ऐसे एनिमल या प्लांट जिनका नंबर बहुत कम हो, जो इस अर्थ से गायब होने के कगार पे हो, पर हो, इसलिए लिविंग फॉसिल। अगर गायब हो जाएंगे तो केवल क्या कह देंगे? फॉसिल। तो याद रखिएगा कि सिल्लोटम में, सॉरी साइलोप्सिडा में सिल्लोटम और राइनिया आता है और दोनों इंपॉर्टेंट है। सिल्लोटम सारे टेरिडोफाइट का एंसेस्टर है और राइनिया ये एक लिविंग फॉसिल है जो कि एग्जाम में कई बार क्वेश्चन किया गया है। ठीक, दूसरा बात करते हैं कौन? लाइकोप्सिडा। तो लाइकोप्सिडा में क्या आता है? लाइकोपोडियम सेलाजिनेला। आप पढ़े थे कि कई सारे ये सब हेट्रो हेट्रोस्पोरस थे। हेट्रोस्पोरस क्या था याद कीजिए पीछे वाला वीडियो, जो नहीं देखा है वो जाके दे सकता है प्लेलिस्ट। हमने कहा था कि टेरिडोफाइट्स में दो तरीके के स्पोर बनने स्टार्ट होते हैं, एक मेगा स्पोर एक माइक्रोस्पोर। मेल और फीमेल साइज में चेंज हो जाते हैं। तो मेगा स्पोर और माइक्रोस्पोर की वजह से इसको हेट्रोस्पोरस कहते थे और हेट्रोस्पोरस का एग्जाम्पल हम दिए थे मास पीआई, ये बोला था हमने, कहा था किसको हम आगे बताएंगे। क्या क्या था? Marsilea, Azolla, Salvinia, Selaginella, Psilotum, आइसवेट्स। तो देखो मार्सिलिया, देखो मार्सिलिया, उसके बाद कहाँ गया? मा, मार्सिलिया भी नहीं है आगे, ठीक। अब देखो तो इसमें सेलाजिनेला, तो लाइकोपोडियम तो लाइकोपोडियम है और सेलाजिनेला, इसी सेलाजिनेला को ये क्या है? हेट्रोस्पोरस, और ये काफ़ी डेवलप होता है, ठीक, याद रखिएगा। और आइसोइड्स आप पढ़े थे कि पूरे के पूरे टेरिडोफाइट में वैस्कुलर टिश्यू पाया जाता था, पर जाइलम में वेसल, फ्लोएम में कैम्बियम, कंपेनियन सेल नहीं था। लेकिन एकमात्र आइसोइड्स ऐसा टेरिडोफाइट था जिसमें सेकेंडरी ग्रोथ देखने को मिला था। सेकेंडरी ग्रोथ याद आ रहा है, यहाँ सेकेंडरी ग्रोथ होता है। यही सारी चीज़ें जो न्यू हैं, जो औरों से अलग है, इनको इम्पॉर्टेंट देती हैं और इसीलिए ये क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, ठीक। तो लाइकोप्सिडा में लाइकोपोडियम सेलाजिनेला ये हेट्रोस्पोरस है, और आइसोइड्स इसमें क्या होता है, इसमें सेकेंडरी ग्रोथ देखने को मिलता है, ठीक। अब बात करते हैं किसकी, स्फिनोप्सिडा की। तो स्फिनोप्सिडा में क्या आता है, इक्विसिटम और हाइनिया। तो इसमें इक्विसिटम को एक स्पेशल नाम से जाना जाता है जिसको हॉर्सटेल कहते हैं। क्या कहते हैं? हॉर्सटेल। याद रखिएगा, इक्विसिटम को एक स्पेशल से नाम से जाना जाता है और एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है कि हॉर्सटेल, ये बीएचयू यूनिवर्सिटी का क्वेश्चन है कि हॉर्सटेल के नाम से किसे जानते हैं, तो हॉर्सटेल के नाम से किसे जानते हैं, इक्विसिटम को जानते हैं, ठीक। और हाइनिया एक एग्जाम्पल है। अब बात करते हैं टेरोप्सिडा। तो टेरोप्सिडा सबसे ज़्यादा एडवांस है और इसको कॉमनली क्या कहते हैं, फर्न कहते हैं। जैसे ब्रायोफाइट में सबसे एडवांस मॉस था तो उसके वजह से उसको मॉस बोल दिया गया था पूरे ब्रायोफाइट को। इसी तरह टेरिडोफाइट में ये एडवांस होने के कारण पूरे टेरिडोफाइट को कॉमनली किस नाम से जाना जाता है, फर्न के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि ये सबसे ज़्यादा एडवांस है। और इसमें कई सारे आते हैं, इसमें अजोला, मार्सिलिया, साल्विनिया, ड्रायोप्टेरिक्स, एडिएंटम, कई सारे जितने भी बचते हैं सब इसी में आते हैं। तो इधर जितने आते हैं हमने आपको मेंशन कर दिया। अब इसके अलावा अगर कोई भी टेरिडोफाइट का नाम लिया जाता है तो सब किस में आएंगे, टेरोप्सिडा में, ठीक। जिसमें बात करते हैं अजोला, तो अजोला काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये वाटर फर्न है। कैसा फर्न है? वाटर फर्न है। क्यों? क्योंकि वाटर में पाया जाता है और वाटर में पाए जाने की वजह से इसे वाटर फर्न कहते हैं और ये राइस के फील्ड में मिलता है। इसकी वजह से ये खेत के फसल की प्रोडक्टिविटी, पैदावार को काफ़ी बढ़ा देता है, इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। ये सिम्बियोटिक सहजीवी संबंध एसोसिएशन भी शो करता है, नॉस्ट एजोला। आप आगे पढ़ेंगे एसोसिएशन, सिम्बायोटिक एसोसिएशन क्या होता है, काफ़ी डिटेल पढ़ना है, इसलिए अभी बस याद रखिएगा कि अजोला राइस के प्रोडक्टिविटी को बढ़ा देते हैं। कैसे बढ़ाते हैं देखिए, समझिए हम कहाँ समझा रहे हैं यहाँ। देखिए सपोज ये राइस का फील्ड है तो उसमें राइस है, आप अच्छे से जानते हैं कि राइस को ग्रो करने के लिए वाटर हाईली अमाउंट में चाहिए होता है। जितना अच्छे से वाटर मिलता है उतना राइस ग्रो करता है। तो ये सब क्या करते हैं, जब खेत में पानी भर जाता है तो ये सब सारे अजोला उग जाते हैं, ग्रो कर जाते हैं और ये पानी को सोख लेते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। पानी को एब्जॉर्ब करके रखते हैं। जब खेत की पानी ख़त्म हो जाती है तो प्लांट को फिर भी वाटर चाहिए ग्रोथ के लिए, तो ये अजोला क्या करता है, प्लांट को बराबर वाटर देता रहता है, देता रहता है, जिससे खेत में नमी, मॉइस्चर बना रहता है और प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। तो क्लियर हुआ, अजोला को वाटर फर्न कहते हैं और ये प्रोडक्टिविटी को बढ़ा देता है। किसकी? राइस की। दूसरा मार्सिलिया साल्विनिया, मार्सिलिया साल्विनिया दोनों कैसे हैं? हेट्रोस्पोरस हैं, डेवलप कैरेक्टर रखे हैं। इसमें मेल और फीमेल दोनों में अलग-अलग तरीके से गैमेट्स बनता है। और ड्रायोप्टेरिक्स और ये एडिएंटम है। एडिएंटम क्या है भाई? एडिएंटम है। आपको पता रहना चाहिए कि एडिएंटम को क्या कहते हैं? वॉकिंग फर्न कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वॉकिंग फर्न कहते हैं। एडिएंटम को किस नाम से जाना जाता है? Walking fern. क्यों? क्योंकि ये सॉइल पे फटाफट फटाफट वॉक करते हुए, ऐसा लगता है कि ग्रो करते हुए, पैदल चलते हुए इस तरीके से बढ़ता है, इसलिए इसको क्या कहते हैं? Walking fern. और भी इसको कहते हैं मेडन हेयर फर्न कहते हैं। क्या कहते हैं? मेडन हेयर फर्न, इस नाम से भी जाना जाता है। और ये बीएचयू के एग्जाम का क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछा गया था कि मेडन हेयर फर्न के नाम से किसे जाना जाता है, तो किसे जाना जाता है? एडिएंटम को जाना जाता है। ठीक है, ये है टेरिडोफाइट का क्लासिफिकेशन। अब क्लियर हुआ कि टेरिडोफाइट्स को चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, साइलोप्सिडा, लाइकोप्सिडा, स्फिनोप्सिडा, टेरोप्सिडा। साइलोप्सिडा देखो कितना है, साइलोप्सिडा, सिल्लोटम, राइनिया, दो एग्जाम्पल है, दोनों के बारे में आप पढ़ लिए। लाइकोप्सिडा, लाइकोपोडियम, सेलाजिनेला, आइसफेट्स, तीनों के बारे में आप जान ही लिए। और उसके बाद स्फिनोप्सिडा, हॉस्टल, इक्वेसिटम जान ही लिए। और टेरोप्सिडा सब क्या है, मार्सिलिया, साल्विनिया, एजोला, ड्रायोप्टेरिक्स, सब के सब इसको फर्न कहते हैं। कोई दिक्कत? तो ये टेरिडोफाइट्स का क्लासिफिकेशन है। अब देखो एक बात जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस पूरे चैप्टर का, जो हर यूनिवर्सिटी, हर कॉलेज, हर एग्जाम में आता है क्वेश्चन, स्टीलर सिस्टम। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है पर एनसीईआरटी में नहीं है। तो बेटा स्टीलर सिस्टम क्या होता है, कौन-कौन से हैं, उसमें कौन प्लांट आते हैं, एग्जाम्पल इतना हम आपको बताएंगे। अगर बोर्ड के बच्चे चाहें तो स्टीलर सिस्टम को छोड़ सकते हैं, क्योंकि ये एग्जाम में नहीं आता इलेवेंथ के। क्यों? क्योंकि ये ये एनसीईआरटी में ऐड नहीं है। लेकिन अगर उन्हें फ्यूचर में कुछ करना है, वो चाहते हैं कि हम ट्वेल्थ के बाद अच्छी यूनिवर्सिटी, अच्छे कॉलेज से पढ़े या नीट क्वालिफाई करें, तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से एक या दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट रहता है। तो हम पढ़ेंगे कि टेरिडोफाइट में स्टीलर सिस्टम क्या होता है। आइए देखते हैं स्टीलर सिस्टम। ये प्रिपरेशन के बच्चे पक्का पढ़ेंगे, लेकिन अगर इलेवेंथ के बच्चे चाहें तो एक बार छोड़ सकते हैं, पर ना छोड़ें हमारी माने तो सब पढ़ें, क्योंकि फ्यूचर हमें ब्राइट चाहिए आपका। ठीक है, तो आइए पढ़ते हैं स्टीलर सिस्टम क्या होता है। देखो बेटा, स्टील <clears throat> ये वो स्टील नहीं है जो घर में हम इस्तेमाल करते हैं, यूज करते हैं, पानी उनी ग्लास व्लास वाला, ये वो स्टील नहीं है, बल्कि ये दूसरा स्टील है। ये वो स्टील है जो प्लांट में पाया जाता है। अब आपके माइंड में पहला क्वेश्चन ये है कि स्टील टेरिडोफाइट में ही क्यों पढ़ रहे हैं? क्यों? क्योंकि ब्रायोफाइट्स में पहले आप, हम कुछ नहीं बोलेंगे, आप खुद ही आंसर। स्टील होता क्या है? स्टील जाइलम प्लस फ्लोएम दोनों को मिला करके कहते हैं। जाइलम और फ्लोएम दोनों को मिलाने पर स्टील बनता है और इसको कहते हैं all tissue which present in vascular bundle. ठीक, क्या कह रहे हैं? वो सारे टिश्यू जो वैस्कुलर बंडल के अंदर प्रेजेंट होते हैं उसको क्या कहते हैं? स्टील कहते हैं। आप आगे बहुत डिटेल इसको पढ़ेंगे, जाइलम फ्लोएम वैस्कुलर बंडल क्या है, कैसे है, ये सब। तो स्टील बनता किससे है? जाइलम और फ्लोएम। अब बताओ जाइलम और फ्लोएम कहाँ आया था? ब्रायोफाइट में? नहीं, तो वहाँ स्टील कैसे हो सकता है? इसलिए एल्गी और ब्रायोफाइट में स्टील नहीं पाया जाता, बल्कि कहाँ से स्टार्ट होता है? टेरिडोफाइट। जिम्नो और एनजीओ में एडवांस है, इसलिए वहाँ कोई दिक्कत नहीं हो, वहाँ सिंपल एक ही दो तरीके का स्टील पाया जाता है। लेकिन टेरिडोफाइट में अभी नया नया आया है, तो नया नया आया तो उछलेगा तो है ही, और उछलेगा तो बहुत टाइप का होगा, इसलिए टेरिडोफाइट में स्टील पढ़ना होता है क्योंकि ये अलग-अलग स्ट्रक्चर में होता है। तो स्टीलर सिस्टम, अगर आपसे पूछे कोई स्टीलर सिस्टम या स्टील क्या होता है तो क्या कहोगे? जब, अ, <clears throat> जाइलम और फ्लोएम दोनों आपस में मिलते हैं, यानी वैस्कुलर बंडल के अंदर के टिश्यू जाइलम और फ्लोएम के मिलने के बाद एक स्पेशल तरीके का स्ट्रक्चर बनता है जिसको स्टील या स्टीलर सिस्टम कहते हैं। और टेरिडोफाइट में टोटल छः तरीके के स्टीलर सिस्टम होते हैं। कितने तरीके के स्टीलर सिस्टम पाए जाते हैं टेरिडोफाइट में? छह तरीके के पाए जाते हैं। Protostele, siphonostele, solenostele, dictyostele, atactostele, plectostele, इस तरीके से।
ठीक, प्रोटो, साइफिनो, डिक्टियो, एटेक्टो, सोलैनो और इस तरीके से कई सारे टोटल छः स्टील पाए जाते हैं। तो आपको छः स्टील का क्या स्ट्रक्चर है और उसमें का एग्जाम्पल 100% मस्ट आना चाहिए, क्योंकि ये अगर आप अभी पढ़ लेते हैं तो बीएससी फर्स्ट ईयर में भी आपको पढ़ना नहीं पड़ेगा। 10 मार्क्स का ये क्वेश्चन आता है, 99% हर साल रिपीट होता है ये क्वेश्चन कि स्टीलर सिस्टम क्या है, कितने तरीके का होता है। तभी आप पढ़िए, ठीक, और साथ ही साथ नॉलेज भी गेन कीजिए। तो टोटल स्टीलर सिस्टम कितने तरीके का होता है? छह तरीके का, जिसमें से हम सबसे पहला पढ़ेंगे प्रोटो स्टील। क्या है पहला? प्रोटो स्टील। ये फर्स्ट टाइप का स्टील है, ठीक। फर्स्ट टाइप के स्टील को प्रोटो स्टील कहते हैं। ये ऐसा स्टील होता है कि जिसमें बीच में क्या होता है? जाइलम होता है। बीच में क्या होता है? जाइलम, और वो भी सॉलिड होता है जाइलम। याद रहे, स्टील जाइलम फ्लोएम से मिलके बनता है। क्यों? क्योंकि जाइलम वाटर मिनरल को ट्रांसपोर्ट कर देता है और फ्लोएम फूड को ट्रांसपोर्ट कर देता है। आप तो पढ़े हैं, नहीं पढ़े तो याद रखिएगा, जाइलम वाटर और मिनरल को एक जगह से दूसरे जगह तक लाता है प्लांट में, और फ्लोएम फूड को, ठीक। तो बीच में क्या है? जाइलम है और सॉलिड है वो भी, और किनारे इसको राउंड अप कौन कौन चारों तरफ से राउंड किया है? फ्लोएम। ये क्या है? जाइलम। ये क्या है? फ्लोएम, ठीक। जाइलम क्या है? सॉलिड। ये बस इतना ही याद रखना है कि प्रोटोस्टील ये ऐसा स्टील होता है जिसके बीच में जाइलम और चारों तरफ फ्लोएम पाए जाते हैं, ठीक। जाइलम जो होता है यहाँ पर सॉलिड होता है और फ्लोएम क्या होता है? सॉलिड नहीं होता है। तो ऐसे स्टील को क्या कहते हैं? प्रोटोस्टील कहते हैं, ठीक। और इसके एग्जाम्पल की बात करें तो इसमें कौन-कौन आता है? लाइकोपोडियम, सेलाजिनेला और राइनिया, ठीक। याद रखिएगा, कभी भी मत भूलिएगा कि प्रोटोस्टील, पहले स्टील ये ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो वेस्कुलर बंडल के अंदर होता है और ये जाइलम फ्लोएम के मिलने से बनता है। पहला होता है प्रोटोस्टील। प्रोटोस्टील ऐसा स्ट्रक्चर है जिसमें जाइलम बीच में होता है, फ्लोएम किनारे होता है। जाइलम क्या होता है? सॉलिड होता है। और ये किस में पाया जाता है? लाइकोपोडियम, सेलाजिनेला और राइनिया। तो एग्जाम में क्वेश्चन ये किया जाता है कि प्रोटोस्टील इसमें से किस में है, तो या तो ये होगा क्वेश्चन, या तो ये क्वेश्चन होगा कि सेलाजिनेला में किस टाइप का स्टील पाया जाता है। तो कोई दिक्कत नहीं। तो ये पहला कौन सा था? प्रोटोस्टील, ठीक। दूसरा बात करते हैं साइफनो स्टील की। किसकी? साइफनो स्टील।
साइफनोस्टील ये क्या होता है, नाम नहीं भूलिएगा, प्रोटोस्टील, साइफनोस्टील। साइफनोस्टील ऐसा स्टील होता है ना जिसमें जाइलम और फ्लोएम के बीच बीच में कैविटी, खाली स्थान पाया जाता है, जगह पाया जाता है, ठीक। और ये दो तरीके का हो सकता है, है ना, क्योंकि साइफन, साइफनों में साइफन का मतलब आप पढ़ेंगे, इसका मतलब होता है कैविटी। क्या होता है? Cavity, gap. नाम ही इसका आंसर दे रहा है कि साइफनोस्टील ऐसा स्टील है जिसके बीच में गैप या कैविटी खाली जगह पर पाया जाएगा, खाली जगह पाया जाएगा। और ये कितने तरीके का है? दो तरीके का है, है ना। कौन कौन? एक्टोफ्लोइक और एम्फीफ्लोइक। कौन कौन है भाई? एक्टोफ्लोइक, है ना, एक्टोफ्लोइक और P H L O I C, ectophloic और एम्फीफ्लोइक, दो तरीके का है। एक्टोफ्लोइक देखो कैसे होगा, बीच में कैविटी, फिर जाइलम, फिर फ्लोएम। ये क्या है? ये देखो ऐसे, ये क्या है? कैविटी मतलब गैप है। ये क्या है? जाइलम। ये क्या है? फ्लोएम, ठीक। ये है एक्टोफ्लोइक। और एम्फीफ्लोइक स्ट्रक्चर से समझोगे, कैविटी, फ्लोएम, जाइलम, फ्लोएम। देखो समझो, कैविटी, फ्लोएम, जाइलम, हाँ जाइलम, फ्लोएम। देखो साइफनोस्टील ये ऐसा स्टील है जिसके बीच में कैविटी पाई जाती है और ये दो तरीके का है, एक्टोफ्लोइक, एम्फीफ्लोइक। एक्टोफ्लोइक मतलब फ्लोएम केवल बाहर की तरफ, तो बीच में क्या है? गैप है, कैविटी है, फिर जाइलम है, फ्लोएम है। एम्फी, एम्फी का मतलब बोथ, इनर आउटर दोनों, है ना। एम्फीफ्लोइक का मतलब बोथ। तो देखो पहले तो कैविटी है, फिर क्या है? फ्लोएम, फिर जाइलम, फिर फ्लोएम। देखो अंदर भी फ्लोएम, बाहर भी फ्लोएम, तो ऐसा होता है तो उसको कहते हैं एम्फी। एम्फी का मतलब बोथ होता है। तो एक्टोफ्लोइक और एम्फीफ्लोइक। एक्टोफ्लोइक का एग्जाम्पल होता है ऑस्मुंडा। क्या होता है? ऑस्मुंडा। एग्जाम्पल ही सबसे मेन है, एग्जाम्पल ही सबसे मेन है। एक्टोफ्लोइक का एग्जाम्पल होता है ऑस्मुंडा और एम्फीफ्लोइक का एग्जाम्पल होता है मार्सिलिया। ये तो और इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो क्लियर हुआ साइफनोस्टील। साइफनोस्टील बीच में साइफन, एक्टोफ्लोइक, एम्फीफ्लोइक। एक्टोफ्लोइक आसमुंडा और एम्फीफ्लोइक मार्सिलिया। तो ये दो तरीके का स्टील हुआ। अब आइए तीसरा बात करते हैं, कौन सा? सोलैनोस्टील।
ठीक, कौन से स्टील? सोलैनो। सोलैनो स्टील क्या होता है? ठीक, तो सोलैनो स्टील ये ऐसा स्टील होता है जो हॉर्स शू शेप होता है। कैसा होता है भाई? हॉर्स शू शेप होता है, है ना, हॉर्स शू शेप होता है। ठीक, सोलैनो स्टील देखिए, हॉर्स शू का क्या होता है? हॉर्स शू, कभी हॉर्स शू को घोड़े की नाल बोला जाता है। आप जानते हैं जो घोड़े के पैर में जो नाल लोहे का एक लगा होता है कि हॉर्स चलता है तो आवाज़ आता है, इसलिए लगता है कि उसका पैर ज़मीन से चोट न खाए, इसलिए उसमें लोहे का एक लगा होता है जिसको हॉर्स शू कहते हैं। ऐसा होता है शेप उसका, इस तरीके से होता है, इस तरीके से, है कि नहीं, ऐसा होता है। ठीक, क्या होता है? बीच में जाइलम होता है, अंदर inner phloem, xylem, outer phloem, इस तरीके से। और ये क्या है? कैविटी। तो सोलैनो स्टील, ये स्टील ऐसा होता है जो हॉर्स शू शेप होता है, इसके बीच में कैविटी होता है, अंदर भी फ्लोएम होता है, इनर फ्लोएम, बीच में जाइलम, बाहर आउटर फ्लोएम। ठीक, इस तरीके का इसके स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। और ये किस में देखने को मिलता है? एडिएंटम में, जिसको आप वॉकिंग फर्न कह रहे थे। याद रख, एग्जाम्पल तो हर हाल में आपको याद करनी है कि एडिएंटम में क्या देखने को मिलता है? सोलैनो स्टील देखने को मिलता है। ठीक, कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद होता है dictyostele. Dictyostele, stele number four, ये भी बहुत इजी है। डिक्टियोस्टील, ये स्टील कुछ स्पेशल नहीं है। पहला याद कीजिए, पहला स्टील क्या था? प्रोटोस्टील। ये प्रोटोस्टील ही होता है बिल्कुल, बस अंतर यह है कि इसमें ढेर सारे होते हैं। प्रोटोस्टील में एक होता है और डिक्टियोस्टील में उसका नंबर ज़्यादा होता है। जैसे देखो ऐसे, इस तरीके से। बीच में क्या है? जाइलम। ये सब बीच के बीच सेंटर में क्या है? जाइलम, और ये फ्लोएम, और ये जाइलम क्या है? सॉलिड। समझ में आ रहा है? बीच में जाइलम है, बाहर क्या है? फ्लोएम है। ठीक। अब डिक्टियोस्टील ये ऐसा स्टील होता है जो प्रोटोस्टील ही होता है, जिसमें सेंटर में सॉलिड जाइलम, किनारे फ्लोएम होता है। बस इनका नंबर क्या होता है? बहुत ही ज़्यादा नंबर में होते हैं। ठीक, और कोई चेंजेस नहीं है। और ये किस में पाया जाता है? ड्रायोप्टेरिक्स। ठीक, किसमें देखने को मिल रहा है? ड्रायोप्टेरिस। ये आर आई एस है, T E R I S. ठीक, तो याद रखिएगा कि डिक्टियोस्टील बिल्कुल प्रोटोस्टील होते हैं पर नंबर में ज़्यादा होते हैं, और ये डायोप्टेरिक्स में देखने को मिलता है। ठीक, अब दो स्टील बचा, एक you steel, दूसरा एटेक्टोस्टील, है ना, जो कि बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो आप भूलेंगे नहीं ना, protostele, siphonostele, solenostele, dictyostele. Exam में यही चारों स्टील से क्वेश्चन मैक्सिमम पूछे जाते हैं। अब जो दो स्टील बचे हैं वो सिंपल है, उसमें कोई टफ नहीं है। और वो कौन-कौन से हैं? पहला है you steel, 5 number, ये क्या है? You steel. और you steel किस में पाया जाता है? डाइकॉट में। बस आपको इतना याद रखना है, और इसको आगे आप फ्यूचर में पढ़ेंगे। You steel कहाँ पाया जाता है? डाइकॉट में पाया जाता है। तीसरा क्या है? एटैक्टो। एटैक्टो क्या था? एटैक्टो की एटैक, एक टेक्टो, ए टैक्टो स्टील, एटैक्टो 6, ये किसमें होता है? मोनोकॉट में। ठीक, तो याद रखिएगा you steel क्या होता है? डाइकॉट। एटैक्टो स्टील क्या होता है? मोनोकॉट। ठीक, इन दोनों के बारे में आगे के चैप्टर में बहुत ज़्यादा डिटेल पढ़ना है, इसलिए हम यहाँ पर उनकी बात नहीं करेंगे। तो ये था स्टीलर सिस्टम, है ना। स्टीलर सिस्टम यानी जाइलम फ्लोएम का अरेंजमेंट कि प्लांट के अंदर कैसे होता है। तो इन्हीं स्टीलर सिस्टम से एग्जाम में क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम आता है और पूछा ही पूछा जाता है, ऐसा नहीं है कि एग्जाम में क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। तो इस तरीके से हम लोगों ने स्टीलर सिस्टम को क्या कर लिया, कवर कर लिया। ठीक, अब केवल क्या बचा, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, जो कि हम जानते हैं कि टेरिडोफाइट्स में अल्टरनेशन ऑफ अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाया जाता है। ठीक, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाया जाता है, जिसमें कितने स्टेज थे? दो, गैमेटोफाइट, स्पोरोफाइट और स्पोरोफाइट। ठीक, गैमेटोफाइट एन होता है, स्पोरोफाइट टू एन होता है, और दोनों एक दूसरे से फ्री होते हैं, आप जानते हैं। और पर मेन कौन है? स्पोरोफाइट। ये इसमें चेंज होता है, ये इसमें चेंज होता है। ठीक, तो टेरिडोफाइट्स में अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाया जाता है। गैमेटोफाइट, स्पोरोफाइट दोनों होते हैं। हम इसको पहले वाले वीडियो में बता चुके हैं कि प्रोथैलस, प्रोथैलस इस गैम कौन सा प्रोथैलस क्या स्ट्रक्चर होता है? स्पोरोफाइट, सॉरी गैमेटोफाइट, उसी के ऊपर तो मेल और फीमेल निकलना करते थे, है ना। एंथ्रीडिया, आर्चिगोनिया, एंथ्रोजॉइड्स और एग दोनों फ्यूज होते थे, सारी बातें हम कर चुके थे। अब हम लोगों का टेरिडोफाइट कंप्लीट हो गया। अब हमें केवल जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म पढ़ना है। और रही बात एंजियोस्पर्म की, तो एंजियोस्पर्म को यहाँ नहीं पढ़ा जाता, वो क्लास ट्वेल्थ में आप डिटेल पढ़ेंगे। ठीक, इलेवेंथ में उतना आपको नहीं पढ़ना है, और पढ़ना भी है तो आगे के चैप्टर में पढ़ना है। यानी अब हमें टेरिडोफाइट पढ़ने के बाद केवल जिम्नोस्पर्म पढ़ना है, फिर ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद है कि आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि जिससे सबको फ़ायदा हो सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिम्नोस्पर्म के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, पढ़ते रहिए।